रसौली या फिर महावरी में अगर ज़्यादा ब्लीडिंग हो तो क्या करें? जी हाँ, ब्लीडिंग हो ज़्यादा या दर्द हो तो क्या उपाय कर सकते हैं घर पर ताकि ये समस्या न हो, इस बारे में इस वीडियो में पूर्णतः जानेंगे हम सभी। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपके मन में कोई भी सेहत संबंधी समस्या या सवाल होता है तो लिख भेजें कमेंट्स के माध्यम से, हम उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियोज जरूर बनाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में जानते हैं कि अगर किसी को रसौली है तो परेशान करती है। बहुत सारे लोगों के कॉल्स आए हमारे पास, बहुत सारे जो भाई लोग हैं, यानी कि जो बहुत सारी माताएं बहनें हैं उनके हस्बैंड्स या फिर लोगों ने कॉल्स किए कि प्रॉब्लम ये है कि ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, इसमें क्या करें, परेशान हो जाते हैं और दर्द ज़्यादा होता है। तो ऐसे में आपको सिंपली शीशम का पौधा आपके आसपास होता है, शीशम के पौधे के पत्तियों को आपको लेकर के आना है, उनको धो लेना है अच्छे से, साफ जगह से लेकर के आएँ, पत्तियां अच्छी हों देख लें, उनको धो लें अच्छे से। इसके बाद वो ठंडी प्रकृति का होता है, तो इसलिए अगर गर्मियों में इस्तेमाल कर रहे हैं तब तो आप उसको डायरेक्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर सर्दियों में इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें आप क्या करें, काली मिर्च और थोड़ी सी मिश्री मिला लें, थोड़ी सी काली मिर्च और मिश्री, इन तीनों को आपस में अच्छे से मिला लें और एक पेस्ट बनाएं और उसका सेवन करें। इससे आपके ब्लीडिंग की समस्या कम हो जाएगी और दर्द भी कम होता चला जाएगा। इसके अलावा आप सभी के लिए हमने रसौली के लिए बताया हुआ है दूसरे एपिसोड्स में कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है, थोड़ा बहुत बता भी देते हैं आपको, लेकिन पूर्णतः जानना चाहिए आपको। पूर्णतः जानने के लिए उन एपिसोड्स में जा कर के ज़रूर देखें। रसौली है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए कि आपका खान पान सबसे सही और बेहतर होना चाहिए, योग प्राणायाम जरूर करना चाहिए उस स्थिति में, ताकि आपका शरीर स्वस्थ रहे, मांसपेशियां मजबूत रहें, तो फिर ये प्रॉब्लम धीरे धीरे अपने आप कम होती चली जाएगी। अगर आप लेजीपन में रहेंगे तो फिर प्रॉब्लम्स बढ़ती जाती हैं और बहुत सारे लोगों के सवाल इस पर आते हैं। इस वजह से हमने सोचा कि ये वीडियो पार्टिकुलर आपके लिए ब्लीडिंग को रोकने के संबंध में बना दें। लेकिन ध्यान रखें, रसौली है तो आप लहसुन, प्याज और सूरजमुखी ऑयल, ऐसी चीज़ों का जिसमें एंटीऑक्सीडेंट्स अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, सही मात्रा में रेगुलर रूप से सेवन जरूर किया करें। इसके अलावा हमने आपके लिए अलग-अलग फूड्स बताए हुए हैं, उनमें से रोटेट करके फूड्स का सेवन आप सभी कर सकते हैं, ज़रूर करें, इससे आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।